नमस्कार आप देख रही है नेक्स्ट नाइन न्यूस पॉलिटकल बाइट और आपके साथ मैं हूं करांदि सेंग आपको अतादे कि उत्तर प्रदेश में जो है इस वक्त बेहदी खलबली मची हुई है क्योंकि भाजपा वर्सी समाजवादी पार्टी के लड़ाई जो है व जिनमें एक पैत्रा ये भी था कि आजम खा और उनके बेटे की विधाई की रद करवाना और इसमें अब बीजेपी की एक बड़ी सफलता जो है वो नजल आ रही है दूसरी तरफ जो है अखिलिश यादक की एक बड़ी हार होती हुई भी साफ दिखाई दे रही है आपको पदादे की करीब 15 साल पहले जो एक मामला शुरू हुआ था उस मामले की कारवाई के बाद आज यहाँ पर अब्दुल्ला खान की यहाँ पर फिर से विधायकी रद कर दी गई है इसके उपर बीजपी सांसत का जो है एक बड़ा बयान भी सामने आता है जिसमें वो ये बा पाने के से चलते जो कि समाज में जो है एक अच्छे स्वरूप के साथ में जन्ता के सामने जो है एक बड़िया तौर तरीके के साथ यहाँ पर एक एक्जामपल सेट करने की कोशिश की जा रही है आपको दादे कि भाजपा के खेमे के ऊपर जो है यह अभी तक का सबसे पहले तक हमने यह भी देखा था कि भाजपा जो है वो समाजवादी पार्टी को जादा अपने सामने प्रतिद्वंदी के रूप में नहीं मानदा था और यहीं वज़ा थी कि भाजपा उपर जादा पलटवार भी करता हूँ नजर नहीं आता था लेकिन आग जैसे धीरे- कदम बढ़ाते हूँ अकले श्यादम नजर आ रही है उनके कदम रोकना जो है वो यहाँ पर भाजपा के लिए जरूरी हो गया है और यहीं वज़ाए कि भाजपा की तरफ से जो है यह तमाम कोशिशे की जा रही है फिलाल आजम खां के बाद उनके बेटे की विधाय की करे रही है यही है